एक प्रकार का ये छोटा क्यूब ले लेते हैं एक, और इस क्यूब को देखते हैं तो इसी प्रकार से क्यूब आपको ऊपर भी मिलेगा से, उसी प्रकार से क्यूब आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। ठीक, फलक मिलता है, जैसे कि मैं इसको पहला फलक लेता हूँ, ये ऊपर वाला को, ये ऊपर वाला, इसको मैं पहला फलक लेता हूँ और इसको मैं दूसरा फलक लेता हूँ। तो यहाँ पर जब दो फलक आपस में जहाँ पर मिलते हैं उसको हम किनारा के नाम से जानते हैं। हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे Unit cell के टाइप्स के बारे में, कितने टाइप्स के Unit cell होते हैं देखते हैं इसको। तो Unit cell को जनरली दो प्रकार से क्लासीफाई कर सकते हैं, एक होता है प्रिमिटिव टाइप और दूसरा होता है non primitive type. Primitive primitive type को हम सिंपल क्यूबिक सेल के नाम से भी जानते हैं। प्रिमिटिव Unit cell, इसमें हम इसको किस प्रकार से डिफाइन करेंगे सिंपल क्यूबिक सेल को? ऐसा क्यूबिक सेल जिसमें जो lattice point है वो सिर्फ कॉर्नर पर हो, मतलब इसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट होता है सिर्फ कॉर्नर पर प्रेजेंट होंगे। ठीक, इसमें सिर्फ कॉर्नर पर प्रेजेंट होंगे तो हम उसको प्रिमिटिव Unit cell बोलते हैं या इसको सिंपल क्यूबिक सेल के नाम से जानते हैं, और इसको शॉर्ट फॉर्म में Scc बोल दिया जाता है। अब यहाँ पर अपने को समझना ये पड़ेगा कि इसमें किसको कॉर्नर बोलते हैं, किसको एज, किसको फेस बोलते हैं, क्योंकि ये सब वर्ड यूज होने वाला है यहाँ पर। तो एक हम क्यूबिक सेल ले लेते हैं, तो इस क्यूबिक सेल क्यूब को हम कुछ इस प्रकार से बना सकते हैं, और ये क्यूब इसमें हम देखेंगे तो क्यूब में देखेंगे कॉर्नर किसको बोलते हैं, तो ये जो कोना होता है, कोना को हम कॉर्नर बोलेंगे। ठीक, ये जो कोना कोना आपको दिख रहा होगा इसको हम कॉर्नर के नाम से जानते हैं। ये तो हो गया कॉर्नर। दूसरा, इसमें अगर हम एज के बारे में बात करेंगे, एज को हम हिंदी में बोलते हैं किनारा, तो यहाँ पर जो दो फलक मिलता है, जैसे कि मैं इसको पहला फलक लेता हूँ, ये ऊपर वाला को, ये ऊपर वाला, इसको मैं पहला फलक लेता हूँ और इसको मैं दूसरा फलक लेता हूँ। तो यहाँ पर जब दो फलक आपस में जहाँ पर मिलते हैं उसको हम किनारा के नाम से जानते हैं। तो इसको हम किनारा कहेंगे, एज कहेंगे। फेस किसको बोलेंगे? यहाँ पर एक जो फलक चौखड़ी, जिसको चौखड़ी से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, ये जो एक चौखड़ी बन रहा है इसको हम इसका एक फलक के नाम से जानेंगे, फेस के नाम से जानेंगे। इसमें कुछ बॉडी डायगोनल भी बता सकते हैं। बॉडी डायगोनल पूरा बॉडी को लेना है और उसका डायगोनल देखेंगे। उससे पहले हम फेस डायगोनल बात करते हैं। अगर इस इसमें देखेंगे हम फेस, इसको हम फेस बोल रहे हैं, तो इसका जो डायगोनल बनेगा इसको हम क्या बोलेंगे, फेस डायगोनल के नाम से जानेंगे, ठीक। और बॉडी डायगोनल किसको हम बोलेंगे, पूरा बॉडी को लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर से शुरू करता हूँ और यहाँ पर आता हूँ, इसमें देखेंगे ऊपर का मैं पीछे वाला कोना ले रहा हूँ और इधर सामने का, इधर सामने भी सामने वाला कोना को ले रहा हूँ। तो अगर इसका एक डायगोनल बनाते हैं तो जो पॉइंट, जो लाइन मिलेगा हम इसको बॉडी डायगोनल के नाम से जानेंगे, ठीक। और एक आ जाएगा इसका सेंटर, बॉडी का सेंटर, इस प्रकार से इसमें देखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर ऐसा जब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम या कुछ कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम दे देता है जिसमें बोल दिया जाता है फेस सेंटर बोल देगा, या तो एज पर बोल देगा, या तो सिर्फ कॉर्नर बोल देगा, या बॉडी डायगोनल, फेस डायगोनल कुछ भी करके आपको क्वेश्चन दे सकता है। तो आपको पता होना चाहिए एक Unit cell के अंदर ये जो कॉर्नर एज फेस है वो कितने कितनी संख्या में हो सकता है। तो इस Unit cell में देखेंगे कॉर्नर कितना हो सकता है, एक चार कॉर्नर ऊपर में दिख रहा होगा और चार कॉर्नर आपको नीचे में दिख रहा होगा। तो कॉर्नर की संख्या यहाँ पर कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। एज के बारे में बात करेंगे तो ये होता है बारह। जैसे कि एज हम इसको बोले थे तो यहाँ पर ये चार आपको ऊपर में दिख रहा होगा, ये चार, उसी प्रकार से चार नीचे में दिख रहा होगा, चार और चार हो गया आठ। और यहाँ पर भी आपको एज दिख रहा होगा, यहाँ पर ये चार, तो टोटल मिला के बारह हो गया, आठ वो चार ऊपर चार नीचे और ये चार आपको साइड में, तो टोटल संख्या कितना हो जाता है एज का, ट्वेल्व। फेस के बारे में बात करेंगे तो आपको इस प्रकार से टोटल छः फेस दिखाई देगा, एक ऊपर में, उसी प्रकार से जस्ट नीचे में, ठीक, एक साइड में और एक ये साइड में हो गया चार, एक ये पीछे वाला और उसके जस्ट एक सामने वाला, ठीक। इस प्रकार से टोटल छः फेस होते हैं, छः फलक होते हैं एक क्यूब में। बॉडी डायगोनल के बारे में बात करेंगे तो यहाँ से अगर मैं इसको मिलाता हूँ तो एक मिलेगा, ठीक, यहाँ से अगर मैं यहाँ से अगर मिलाता हूँ फिर पीछे से तो इसका सामने वाला होगा तो दो हो गया। अब ये सामने वाला से लेता हूँ यहाँ से तो इसका पीछे वाला जाएगा और यहाँ से यहाँ लेता हूँ तो ये पीछे वाला, तो टोटल यहाँ पर बॉडी डायगोनल की संख्या चार हो जाएगी। फेस डायगोनल की संख्या अगर लेते हैं तो यहाँ पर एक फेस में आपको दो डायगोनल मिल रहा है, टोटल संख्या यहाँ पर छः फेस है तो छः दूनी बारह डायगोनल आपको फेस डायगोनल मिल जाएंगे। बॉडी का सेंटर सिर्फ एक ही होगा, एक बॉडी सेंटर होगा। तो अगर इस प्रकार से अगर क्वेश्चन दिया जाता है कि आपको सीधा सीधा बोल देता है फेस सेंटर, तो आपको समझ जाना है वहाँ पर छः फलक के बारे में बात कर रहा है, छः फेस होगा वहाँ पर। बॉडी डायगोनल बोल रहा है तो आपको समझ जाना है वहाँ पर चार बॉडी डायगोनल होता है। बाद में देखेंगे इस प्रकार से प्रॉब्लम कैसे जनरेट होता है। आइए बढ़ते हैं इसके तरफ। टाइप्स के बारे में Unit cell दो टाइप्स के देखें, एक पहला प्रिमिटिव टाइप का Unit cell जिसको हम Scc बोल रहे हैं, और दूसरा है नॉन प्रिमिटिव टाइप का सेल Unit cell तो इसको हम, इसको किस प्रकार से डिफाइन करते हैं, यहाँ पर नॉन प्रिमिटिव में एक कॉर्नर में तो रहेगा ही रहेगा, साथ में वहाँ पर दूसरा lattice point भी और प्रेजेंट होगा। मतलब बोलने का मतलब यह है कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो कॉर्नर में तो रहेगा ही रहेगा, साथ में और कोई अदर पोजीशन पर भी वो जाकर फिक्स होगा। ठीक, तो इस प्रकार के नाम इसको हम बोलेंगे नॉन प्रिमिटिव टाइप का Unit cell. अब इसमें बहुत सारे डिफाइन कर सकते हैं, जैसे कि फेस सेंटर कॉर्नर पे तो रहेगा लेकिन फेस के सेंटर में भी आ जाए तो हम उसको बोलेंगे फेस सेंटर। जैसे कि यहाँ पर इसमें देखेंगे ये सिंपल क्या हो गया, सिंपल क्यूबिक सेल हो गया प्रिमिटिव टाइप का। अगर इसमें कॉर्नर के साथ में अगर फेस के सेंटर में आ जाए, जैसे कि ऊपर वाला फेस का सेंटर ले लेता हूँ, ये साइड वाला का फेस का सेंटर ले लेता हूँ, उसी प्रकार से इधर के साइड का फेस का सेंटर ले लेते हैं, ये इधर का और ये सामने वाला का, ठीक, ये इधर सामने वाला, ये पीछे वाला, ठीक। तो उसी प्रकार से देखेंगे ये नीचे वाला, तो अगर ये कोना के साथ साथ फेस के सेंटर में भी हो तो हम उसको फेस सेंटर बोलेंगे, ठीक। उसी प्रकार से दूसरा देखेंगे बॉडी सेंटर। बॉडी सेंटर में क्या होगा, जैसे कि एक क्यूब फिर से बना लेते हैं और इस क्यूब में देखेंगे यहाँ पर ये कोना में तो रहेगा ही रहेगा, साथ में ये कोना में रहेगा ही रहेगा, साथ में इस बॉडी का, इस क्यूब के बॉडी का सेंटर में भी प्रेजेंट हो, तो इसको हम बोलेंगे Body centre cubic cell बोलेंगे। उसी प्रकार से इंड सेंटर क्या होता है, इसमें क्या होता है, इंड सेंटर में कॉर्नर में तो रहेगा ही रहेगा, दूसरा बोल रहा है यहाँ पर अल्टरनेटिव फेस पर भी प्रेजेंट होगा। अल्टरनेटिव फेस का बोलने का मतलब यह है कि टू अपोजिट फेस पर भी यहाँ पर प्रेजेंट होगा, तो हम इसको बोलेंगे face end centre cubic cell. तो इंड सेंटर क्यूबिक सेल के लिए हम किस प्रकार से बना सकते हैं, जैसे कि ये क्यूब, और इस क्यूब में हम देखेंगे ये कोना में तो रहेगा ही रहेगा और उसके साथ कहाँ पर प्रेजेंट रहेगा, दो अपोजिट फेस पर भी प्रेजेंट रहेगा। टू अपोजिट फेस इसका कौन सा बनेगा, जैसे कि मैं मान लेता हूँ यहाँ पर इस वाले फलक पर हम बात करते हैं, यहाँ पर प्रेजेंट है एक कॉन्स्टिट्यूएंट, तो इसका अपोजिट फेस ये वाला बनेगा, तो यहाँ पर भी एक कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट रहेगा, तो हम इसको क्या बोलेंगे, इंड सेंटर्ड क्यूबिक सेल बोलेंगे। उसी प्रकार से एज सेंटर किसको बोलेंगे, एज सेंटर में क्या है, कॉर्नर में तो रहेगा, साथ साथ एज सेंटर पर भी प्रेजेंट रहेगा। तो एज सेंटर हम किसको बोल रहे हैं, और एज आपको पता ही है, जहाँ पर दो फलक आपस में ज्वाइन होते हैं उसको हम एज के नाम से जानते हैं। तो ये हो गया, कोनों में तो रहेगा ही रहेगा, कॉर्नर में तो रहेगा, और उसके साथ यहाँ पर भी प्रेजेंट रहेगा। जैसे कि ये क्या है, एक एज है, एक इसका किनारा है, तो यहाँ पर भी प्रेजेंट रहेगा। उसी प्रकार से सब एज में प्रेजेंट हो सकता है।
तो इसको हम बोलेंगे एज सेंटर। ठीक, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हम क्या बोले, कोनों के साथ साथ फलक के किनारों पर है, Fcc हो जाएगा, फेस सेंटर्ड cubic cell हो जाएगा। यहाँ पर किनारों के साथ साथ यहाँ पर कहाँ पर है, बॉडी के सेंटर में है, तो ये Bcc होगा। और यहाँ पर देखते हैं ये इंड सेंटर्ड होगा, इंड सेंटर cubic cell कहाँ कहाँ पर है, कोनों के साथ साथ टू अल्टरनेटिव फेसेस पर प्रेजेंट है, और यहाँ पर ये एज के सेंटर पर है, तो एज सेंटर्ड cubic cell कहलाएगा ये। ठीक है, अब टोटल इसमें बात करते हैं तो इसमें कितने lattice point है। जैसे कि हम बोले कि यहाँ पर किनारों के साथ साथ फेस पर प्रेजेंट है तो हम इसको बोले फेस सेंटर्ड। तो इसमें टोटल lattice point कितना है, टोटल lattice point, इस पर भी क्वेश्चन उठाया जा सकता है, तो आप इसके लिए भी प्रिपेयर रहें। टोटल lattice point यहाँ पर TLP, Fcc के लिए बात करेंगे तो Fcc के लिए देखेंगे आप यहाँ पर नौ आठ कोना है, आठ कोनों के साथ साथ कहाँ पर प्रेजेंट है, छः फलक पर भी प्रेजेंट है, छः फेसेस पर भी प्रेजेंट है, तो आठ कोना हो गया और चार फेस पर हो गया, तो टोटल lattice point इसका बन रहा है ट्वेल्व। उसी प्रकार से यहाँ पर देखते हैं तो एट और एक सेंटर पर है, तो ये मिल गया, हो गया total nine total lattice point. End centre में हम बात करते हैं तो एट कोनों पर हो गया, कॉर्नर पर हो गया, और दो कहाँ पर है, अपोजिट फेसेस पर है, तो यहाँ पर टोटल हो जाएगा टेन। और एज सेंटर पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर टीएलपी इसका हो जाएगा एट प्लस टोटल कितना साइड होता है यहाँ पर, एज कितना होता है किनारा, तो यहाँ पर टोटल ट्वेल्व होता है, आठ और बारह मिलकर हो जाता है ये ट्वेंटी। तो इस प्रकार से आप टोटल lattice point भी यहाँ पर आप बता सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको क्लियरली समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching. अब किसी घर के अंदर या किसी कमरा के अंदर कोई मोटा आदमी प्रवेश कर रहा है, कौन मोटा आदमी प्रवेश कर रहा है, तो आप, आप देखे होंगे अगर पेट से मोटा है तो अगर वो दरवाज़ा के जस्ट सामने आता है तो उसका पेट पहले घुस जाता है, बॉडी बाद में घुसेगा, उसका पेट पहले घुस जाता है।